नमस्कार, मैं Anuradha, a health care professional. आज हम बात करेंगे बर्थ कंट्रोल पिल यानी कि गर्भ निरोधक गोलियों के बारे में। गर्भ निरोधक गोली बहुत सारे जो कंट्रासेप्टिव मेथड होते हैं उसमें से एक होता है और बर्थ कंट्रोल के लिए हम और भी बहुत तरीके अपना सकते हैं, जैसे कि कॉन्डम हुआ और birth control injection, copper T या फिर बर्थ कंट्रोल पिल यानी कि गर्भ निरोधक गोली। लेकिन जो बर्थ कंट्रोल पिल यानी कि गर्भ निरोधक गोली वो बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है, इजीली अवेलेबल होता है और उसका साइड इफ़ेक्ट भी बहुत कम होता है। तो चलिए बात करते हैं बर्थ कंट्रोल पिल और गर्भ निरोधक गोलियों के बारे में। सो, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Anuradha Care Channel में मैं women health, pregnancy care, baby care के रिलेटेड बहुत सारे वीडियो अपलोड करती हूं। तो इन्फॉर्मेट इसी रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए Anuradha Care Channel को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूँ तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल सके। सो, जो गर्भ निरोधक गोली है वो दो तरह के आते हैं, एक है इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल और जो दूसरा है वो है रेगुलर बर्थ कंट्रोल पिल। जो इमरजेंसी बर्थ कंट्रोल पिल होता है वो एक पत्ते में एक ही गोली होता है, लेकिन जो रेगुलर कॉन्ट्रासेप्टिव पिल होता है वो एक ही पत्ते में 21 गोली होता है। तो चलिए बात करते हैं कि ये रेगुलर बर्थ कंट्रोल पिल होता क्या है। जो रेगुलर बर्थ कंट्रोल पिल है वो सिंथेटिक हार्मोन्स होते हैं जिसमें दो हार्मोन का मिक्सचर रहता है, एक इथिनिल एस्ट्राडायल और दूसरा है लीवोनॉर्गेस्ट्रल, जो कि फीमेल ही हार्मोन होता है लेकिन वो सिंथेटिक वर्जन होता है। दूसरा बात कि ये काम कैसे करता है। जो रेगुलर बर्थ कंट्रोल पिल है वो तीन तरह से काम करता है। एक, ये आपका जो बॉडी में जो एग रिलीज है उसको रोक देता है। दूस टू, ये स्पर्म से एग से मिलने से रोकता है, यानी कि स्पर्म एग तक पहुंच नहीं पाता। थ्री, अगर स्पर्म और एग मिल भी जाता है तो वो उसको इम्प्लांटेशन नहीं होने देता। तो अभी हम बात करते हैं कि जो बर्थ कंट्रोल पिल है आप उसको कैसे ले सकते हैं। जो रेगुलर बर्थ कंट्रोल पिल होता है उसके पत एक स्ट्रिप यानी कि पत्ते में 21 गोली होते हैं। आपके सहूलियत के लिए उसमें लेफ्ट से लेकर राइट तक एरो मार्क भी रहता है। सो पीरियड्स का स्टार्टिंग वाला दिन आपको एक स्ट्रिप स्टार्ट करना होगा और फिर उसको कंटिन्यू करना होगा 21 दिन तक। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप पीरियड्स के पहले वाला दिन स्टार्ट नहीं करके दूसरे या फिर तीसरे या फिर पांचवें वाला दिन स्टार्ट करते हैं तो उस क्षेत्र में आपको एक हफ्ते तक कुछ और कंट्रासेप्टिव मेथड जैसे कि कॉन्डम हुआ आपको, या फिर आई पिल यानी कि इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल यूज़ करना चाहिए। अभी बात करते हैं कि जो बर्थ कंट्रोल पिल है वो कौन सी एज ग्रुप में लेना सही है। वाइड एज ग्रुप में लिया जा सकता है, जैसे कि अगर आपका एज ट्वेंटी से कम है तो भी आप ले सकते हैं, अगर आपका एज फिफ्टी से ज़्यादा हुआ तो भी आप इसे ले सकते हैं। बात करते हैं कि बर्थ कंट्रोल पिल आपको कब लेना है, खाने के पहले लेना है या फिर खाने का बाद लेना है। तो आप खाने से पहले भी ले सकते हैं, खाने के बाद में भी ले सकते हैं, लेकिन दिन में एक फिक्स्ड टाइम आप कर लीजिए, उसी टाइम ही आपको वो बर्थ कंट्रोल पिल लेना होता है। लेकिन इसका मतलब ये है अगर आप मॉर्निंग में लेते हैं तो मॉर्निंग में लीजिए, अगर आप आफ्टरनून को लेते हैं तो आफ्टरनून को लीजिए, अगर आप नाइट में भी लेते हैं तो नाइट में भी लीजिए, लेकिन हर दिन एक फिक्स्ड टाइमिंग में आप वो बर्थ कंट्रोल पिल आपको लेना होगा। फिजिकल रिलेशन से पहले या फिर फिजिकल रिलेशन के बाद उस इस रेगुलर कॉन्ट्रासेप्टिव पिल का यूज़ करने का आ, कोई ज़रूरत नहीं है। और ये एक इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल नहीं है, इसको आप रेगुलर ही लेना।
अभी हम पड़े।
बात करते हैं कि इसका फेलियर रेट क्या है। इसका failure rate less than one percent है। अगर ये गर्भ निरोधक गोली आप अच्छे से यूज़ करते हैं तो इसका फेलियर रेट एक प्रतिशत से भी कम होता है। बहुत सारे महिलाओं में ये प्रश्न होता है कि अगर मैं एक गोली लेना भूल जाऊं तो उस क्षेत्र में मैं क्या करूं। तो इस क्षेत्र में आप अगले दिन जब भी भी याद आ जाता है तो तुरंत वो गोली ले ले लीजिए। इसका मतलब ये हुआ कि अगले दिन आपको दो गोली लेना होगा। अगर आप तीन दिन तक गोली भूल जाते हैं तो उसी क्षेत्र में भी जब भी आपको याद आता है उसका जो पिछले वाला डोज है वो आप ले लीजिए। मतलब कि उसी दिन आपको दो गोली लेना होगा और उसके बाद और जो दूसरा बाकी का गोली पूरा मंथ आपको कंज्यूम करना होगा। लेकिन अगर आप एक गोली मिस कर देते हैं, एक दिन मिस करते हैं तो उसका फेलियर रेट थोड़ा कम होता है, और अगर आप दो तीन दिन मिस मिस कर देते हैं तो फेलियर रेट थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। चाहे आप एक दिन मिस करें या फिर दो तीन दिन मिस करें, इस क्षेत्र में आप एक हफ्ते तक दूसरा जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यानी कि कॉन्डम हुआ इसको उपयोग इसको यूज़ कर सकते हैं, या फिर इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव का भी यूज़ कर सकते हैं। जो गर्भ निरोधक गोली होता है उसमें 21 गोलियां होता है, तो आप पीरियड्स के स्टार्टिंग वाले दिन से स्टार्ट करके 21 दिन तक लेना होता है, फिर सात दिन आपको गैप लेना होता है, फिर सात दिन के बाद और एक स्ट्रिप यानी कि पत्ता आपको स्टार्ट करना होता है, फिर और एक सेवन डेज़ का गैप लेना पड़ता है। ये सब आपको तब तक करना चाहिए जब तक आप प्रेगनेंसी नहीं चाहते हैं। जब आपको प्रेगनेंसी प्लान करना होता है तब आप ये गर्भ निरोधक गोली को सेवन करना छोड़ सकते हैं और अगले ही महीने से आप प्रेगनेंसी प्लान कर सकते हैं। अभी बात करते हैं कि गर्भ निरोधक गोलियों का क्या साइड इफ़ेक्ट्स होता है। जो गर्भ निरोधक गोली है उसका कई तरह से साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि बहुत माइल्ड होते हैं, जैसे कि आपको नोज़िया यानी कि उल्टी जैसे लगना, हेडक यानी कि सिर दर्द हुआ, कभी-कभी मूड स्विंग हो जाना, या फिर आपके ब्रेस्ट में टेंडरनेस हो जाता है, या फिर एसिडिटी भी होता है। लेकिन जब आप गर्भ निरोधक गोली शुरू करते हैं तो पहला महीना ये आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आ सकता है। दो तीन महीना यूज़ करने के बाद धीरे-धीरे ये साइड इफ़ेक्ट्स आपका चला जाता है और बॉडी उसमें एडजस्ट करना। थायराइड पेशेंट ये गोली ले सकते हैं या फिर नहीं?
सीख लेता है।
थायराइड पेशेंट ये गोली ले सकते हैं, लेकिन उनको रेगुलर चेकअप भी करना होता है कि उनका थायराइड का लेवल क्या है और डॉक्टर के एडवाइस के साथ ही आप इस गोली को ले सकते हैं। कौन सा पेशेंट या फिर कौन ये गोली नहीं ले सकते हैं? अगर आपका वज़न ज़रूरत से ज़्यादा है यानी कि आप ओवरवेट है और आपका माइग्रेन जैसी बीमारी है या फिर हाइपरटेंशन है या फिर आपका कोई अभी प्रेजेंट या फिर past history of breast cancer उसमें भी आप और या फिर लीवर या गॉल ब्लैडर का कुछ प्रॉब्लम है तो इसी क्षेत्र में आपको ये गोली नहीं लेना चाहिए। अभी हम जानते हैं कि उसका कौन से सारे ब्रांड है। बहुत सारे ब्रांड अवेलेबल है मार्केट में। दो तीन ब्रांड का नाम जो पॉपुलर ब्रांड है मैं उसको बताती हूँ, जैसे कि Ovral L, unwanted twenty one days, Mala D, Saheli, बहुत सारे birth control pills अवेलेबल है। आप अपने डॉक्टर से एक बार सलाह करके कोई भी birth control pill यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत सेफ़ होता है, बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है और इजीली अवेलेबल भी होता है और उसका जो फेलियर रेट है वो बहुत ही कम होता है। सो, कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और दूसरों को भी शेयर कीजिएगा। Stay healthy and stay happy. Thank you for watching.